Hello friends, कैसे हो आप सब। आप सबका स्वागत है Pinki ka best kitchen में। तो फ्रेंड्स, आज हम साबूदाने की खीर बनाने वाले हैं, जो खास नवरात्रि व्रत पर आप बनाकर खा सकते हैं। तो इसके लिए हमने देखिए लिया है साबूदाना, जो बड़े साइज़ के हैं। अब हम इसे पानी से धो लेंगे अच्छी तरह से मसलते हुए, और हमें लगभग दो से तीन बार बहुत अच्छे से धोकर इसका पानी गिरा देना है। तो एक बार हमने धो लिया, अब इसे दोबारा धो लेते हैं। और इसका भी पानी हम गिरा देंगे। कुल मिला के हमने तीन पानी से धोया है और लगभग आधा गिलास इसमें पानी डालेंगे, आधा गिलास से थोड़ा कम, इसे फूलने के लिए। अब हम छोड़ देते हैं लगभग दो घंटे के लिए। अब हम दो घंटा बाद हो चुका है तो इसे चेक करते हैं। तो देखिए ये फूल चुका है, पानी जो था वो पूरी तरह से साबूदाना ने एब्जॉर्ब कर लिया है और बहुत चिपचिपा नहीं है, लेकिन थोड़ा हल्का ये फूला है। तो चलिए आगे इसे बनाते हैं। तो यहाँ हमने कढ़ाई गर्म कर लिया है, इसमें लगभग दो चम्मच घी डालेंगे और इसमें हम दस बारह बादाम लेंगे और इसे थोड़ा हल्का रोस्ट करेंगे और इसे बिल्कुल लो फ्लेम पर हम रोस्ट करेंगे। जब ये हल्का रोस्ट हो जाएगा तो इसमें हम दस बारह काजू डालेंगे और इसे भी हम हल्का सा रोस्ट कर लेंगे। अब इसमें लास्ट में हम डालेंगे सूखा हुआ नारियल, जो पतला स्लाइस में कटा हुआ है। अब इन सबको हम रोस्ट करके इसके बाद हम इसे निकाल लेंगे। तो ये रोस्ट हो चुका है, अब हम इसे अलग प्लेट में निकाल लेते हैं। और इधर हम साबूदाना को भी इसी कढ़ाई में हल्का सा रोस्ट करेंगे, बिल्कुल लो फ्लेम पर, एक या दो मिनट के लिए।
तो ये रोस्ट हो चुका है, अब इसे हम उतार देंगे और इसको साइड में रखते हैं। और यहाँ हम गैस चूल्हे पर चढ़ा दिए हैं दूध, लगभग एक लीटर दूध हमने लिया है। और इसे बहुत अच्छी तरह से इसमें उबाल आने देते हैं। तो आप सब देख सकते हैं इसमें उबाल आ चुका है। अब इसमें उबाल आ चुका है तो इसे हम उतार देते हैं। और फिर से वापस से हमने साबूदाने वाली कढ़ाई चढ़ा दिया है और इसमें हम डाल देते हैं गरम उबले हुए दूध और इसे बहुत अच्छे से चलाएंगे। तो अभी जो दूध है पतला दिख रहा है, जब ये थोड़ा पकने लगेगा तो दूध गाढ़ा हो जाएगा। तो देखिए दूध में उबाल आने लगा है और इसे हम लगातार चलाते हुए इसी तरह से पकाएंगे जब तक कि दूध गाढ़ा ना हो जाए। तो यहाँ दूध बिल्कुल गाढ़ा हो चुका है। अब हम इसमें चीनी डालेंगे। आप चीनी अपने मीठे अनुसार डाल सकते हैं, कम या ज़्यादा। और हम इसे भी मिला लेंगे। और इसमें डालेंगे जो हमने भूंजे थे काजू और बादाम, उसे डालेंगे। और थोड़ा सा काजू बादाम हम बचा कर रखेंगे सब बाद में सजाने के लिए। तो ये हमारा साबूदाना का खीर बिल्कुल रेडी हो गया है। और यहाँ हम ले रहे हैं दो इलायची और उसे हमने कूट लिया है बिल्कुल बारीक। और हम खीर में इसे मिक्स कर लेंगे। तो ये हमारा साबूदाना का खीर बिल्कुल रेडी है। अब हम इसे आपको सर्व करके दिखाएंगे। तो ये देखिए हमारा साबूदाना का खीर बिल्कुल बनकर रेडी है। और इसे थोड़ा सा हम ऊपर से सजा देते हैं काजू और बादाम से। तो अगर आप सबको मेरी वीडियो अच्छी लगती हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट में बता सकते हैं कि आप सबको मेरी रेसिपी कैसी लगती है। तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में। तब तक के लिए बाय बाय।